Hi guys, welcome to Chetna's kitchen. तो फ्रेंड्स, आज मैं बना रही हूँ soya chunks. बहुत ही शानदार बनते हैं, सबको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाले हैं और बनाने का तरीका सिंपल सा शेयर करूँगी, वीडियो में एंड तक बने रहें। कुछ इस तरीके की soya chunks हमारी आज की बनने वाली हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे soyabean ले ली है और जब भी आपका soyabean बनाने का मन हो तो आप इसको घंटे भर से पहले और भिगो के रख दें। इससे क्या होगा, soyabean है वो काफ़ी अच्छे से फूल जाएगी। बट मुझे फटाफट बनानी थी, मैंने क्या किया, पानी थोड़ा सा गुनगुना कर लिया और उसमें मैंने soyabean डाल दी है और इनको उबाल लेंगे थोड़ा सा। इससे क्या होगा, soya chunks को जितना भी आकार लेना होगा, साइज़ लेना होगा, वो अच्छे से फूल जाएंगे और काफ़ी अच्छे तरीके से सॉफ्ट भी हो जाएंगे। तो मैंने यहाँ पे सिर्फ इसको एक से डेढ़ मिनट तक ही उबाला है और एक से डेढ़ मिनट के बाद में आप देख पा रहे होंगे सोयाबड़ी हमारी बिल्कुल अच्छे से फूल चुकी है और काफ़ी अच्छे से ये सॉफ्ट भी हो चुकी है। तो बस इनको हम ठंडा होने देते हैं। ठंडा होने के बाद में क्या करना है, इनको निचोड़ना है। ये देखिए कुछ इस तरीके की सोया बड़ी है वो काफ़ी अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो चुकी है। अब हमें क्या करना है, ठंडा होने के बाद में इनको निचोड़ लेना है। इसके अंदर जितना भी एक्स्ट्रा पानी है वो पानी हमें हटा देना है, सिर्फ हमें soyabean लेनी है। तो इस तरीके से मैंने पूरा का पूरा पानी निचोड़ दिया है। इस तरीके से स्टेप बाय स्टेप करते हुए पूरी soyabean का जो पानी होता है वो मैं अलग कर दूंगी और सोयाबड़ी रख लेंगे। गाइस, soyabean ki sabji बहुत टेस्टी बनती है। soya chunks भी बोलते हैं, सोयाबड़ी भी बोलते हैं, soyabean भी बोलते हैं, जो सही है वही है। तो बस इस तरीके से मैंने यहाँ पे पूरी की पूरी सोयाबड़ी को अच्छे से निचोड़ के और उसमें मैंने मसाले डाल दिए। जितने भी मुझे सब्जी में ऐड करने थे वो मसाले डाल दिए हैं। लाल मिर्ची पाउडर एक से डेढ़ चम्मच, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल के सभी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। और ये देखिए गाइस, बहुत शानदार बनती है ये सोयाबड़ी की सब्जी और चिकन मटन भी फैल हो जाता है इस सोयाबड़ी के आगे। अब मैं डालूंगी इसके अंदर दही, जो इसमें चार चांद लगा देगा, इसके स्वाद को कई ज़्यादा गुना बढ़ा देगा। इतनी अच्छी बनती है दही डालने से। तो बस मैंने दही डाल के और अच्छे से इसको अच्छे से मिक्स कर दिया। ये हमारा सब्जी बनाने का बहुत ही सिंपल सा तरीका है और पूरा का पूरा काम आसान हो गया है। तो मैंने इधर कढ़ाई में डाल दिया है तेल सरसों का, उसमें डालेंगे जीरा आधी छोटी चम्मच के करीब और जीरे को थोड़ा सा पकने देते हैं, ब्राउन होने देते हैं। उसके बाद में मैं डालूंगी इसके अंदर कटे हुए प्याज। तो मैंने दो से तीन कटे हुए प्याज डाल दिए हैं। आप चाहो तो इनका पेस्ट बना के भी रख सकते हो, बट मैंने यहाँ पे प्याज ही डाले हैं और इनको काफ़ी अच्छे से फ्राई होने देते हैं। इसके बाद में दो से तीन कटी हुई हरी मिर्ची डाल देंगे और इनको भी काफ़ी अच्छे तरीके से फ्राई होने देते हैं। फ्रेंड्स, soyabean ki sabji है ना, कई लोगों को पसंद नहीं होती है, लेकिन इस तरीके से अगर आप बनाओगे ना तो बहुत अच्छी लगेगी सबको। बहुत अच्छा तरीका भी है बनाने का भी और खाने में बहुत ही मस्त बनती है। मैंने लहसुन का पेस्ट डाल दिया थोड़ा, एक छोटी वाली चम्मच के करीब, और उसको भी मिक्स करने के बाद में मैं इसके अंदर डालूँगी soyabean.
जो हमने आ, मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करके रखी थी, दही के साथ, मसालों के साथ। और बस इस तरीके से मैंने यहाँ पे इसको मिक्स कर दिया है और काफ़ी अच्छा इसमें कलर आ चुका है। गाइज़ आपको ये सूखी सब्ज़ी चाहिए तो ये बिल्कुल सूखी भी बनती है और बहुत मस्त लगती है। आप इसमें बिल्कुल भी पानी मत डालिए क्योंकि मसाले हैं वो काफ़ी अच्छे तरीके से पक जाएगी। मैंने क्या किया था, जिसके अंदर मैंने मसाले वगैरह मिलाए थे सोयाबीन के अंदर, उसी बर्तन में मसाला चिपका रह जाता है तो मैं थोड़ा सा पानी डाल के वो इसके अंदर ऐड कर दिया है और इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। गाइस बहुत अच्छा कलर आएगा इसमें, बहुत अच्छा, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, और खाने में बहुत ही मस्त टेस्ट आएगा। इसके ऊपर लगाए ढक्कन और पकने देते हैं इसको थोड़ा सा। ये देखिए लगभग एक से डेढ़ मिनट तक मैंने इसको पका लिया, ज़्यादा नहीं पकाना वरना जो सोयाबड़ी है वो बिल्कुल ही गल जाएगी और इतना अच्छा टेस्ट नहीं आ पाएगा। तो बस इस तरीके से मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है और तैयार है आज की हमारी ये सोयाबीन की काफ़ी ज़्यादा शानदार सब्ज़ी। जो मटन चिकन के शौकीन है ना, उनको ये सब्ज़ी बहुत पसंद आती है क्योंकि वो ही स्वाद इन, उनको इन सब्ज़ी में मिलेगा। बहुत मस्त बनती है ये सब्ज़ी, ज़रूर बनाना, आपका हर नॉनवेज फेल हो जाएगा इस सब्ज़ी के आगे, मस्त बनती है। और बनाने का तरीका बहुत ही आसान, सिर्फ तीन से चार मिनट में ये सब्ज़ी बनके तैयार हो जाती है। तैयार है आज की हमारी स्पेशल शानदार सी और गजब की मस्त सी, दिखने में भी बहुत ही शानदार लगने वाली सोयाबड़ी की सब्ज़ी जो बनाना बहुत आसान है।
हाँ। कर ले। चक्कर में आऊँ।
ओके फ्रेंड्स, I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब, बेल आइकन प्रेस कर देना और लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। और आप भी इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना। ओके फ्रेंड्स, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।